Hello hello welcome to the video. देखो, इस वीडियो में बात करेंगे कि वेटनरी में एडमिशन कैसे लेना है, how to get admission in veterinary in India. तो मैं आपको टोटली इस वीडियो में टोटल ये टॉपिक कवर करने वाला हूँ कि कैसे आप एडमिशन ले सकते हैं, what are the different entrance exams and how do you get admission in veterinary. So there are two ways, basically there are two ways to get admission in veterinary. For, no, there are total three ways. Okay, first way is through all India quota, second way is through state counseling, and third way is through managemental quota. So I will tell you in detail how do you register for entrance exams and how do you basically, uh, basically what are the entrance exams you have to register for. So state wise there are different exams, and uh, first of all let me tell you about the all India quota seats. So for example, one college of veterinary has uh, 100 seats. एक कॉलेज में हंड्रेड सीट्स है, तो उसमें जैसे जो पंद्रह परसेंट सीट्स है, मतलब जो पंद्रह सीट है वो भरी जाएगी NEET के थ्रू, और NEET के थ्रू ऑल इंडिया कोटा के थ्रू जो सीट्स भरती है उसके लिए जो वेबसाइट है मैंने यहाँ पे लिख दी है A I P V T dot com. तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये जो सीट, ये जो बेसिकली जो वेबसाइट है A I P V T dot com. तो आपको इस पर जाना है, जैसे ही आपकी NEET की काउंसलिंग हो जाए उसके बाद जा करके आपको इस पर रजिस्टर करना है। तो इसके लिए जो बेसिकली NEET एग्जाम आपको देनी पड़ेगी। तो fifteen percent seats in in every college of veterinary in our India is filled by this NEET. So fifteen percent seats are filled by NEET, but the remaining eighty five percent seats in every every basically every veterinary college, बाकी के जो बचे हुए जो veterinary college है वहाँ पर एट्टी फाइव परसेंट सीट्स आप ही भरी जाती है स्टेट एग्जाम्स के through, state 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 level exams के थ्रू। तो वो जो बेसिकली वो जो एग्ज़ाम्स है उसके बारे में आपको बताता हूँ मैं। सो, काफ़ी ज़्यादा जो यूनिवर्सिटीज़ है वो अपने सेपरेट एग्ज़ाम्स कराती है। आपको बता दूं कि जो private colleges है उसकी भी अलग से एग्ज़ाम्स होती है। सबसे पहले हम बात करते हैं जो जो भी जैसे कि जो वेस्ट बंगाल है वहाँ पर E V E T S नाम से एग्ज़ाम होती है। तो ऐसे ही अलग अलग स्टेट्स में अलग अलग एग्ज़ाम होती है। यहाँ पर मैंने कुछ एग्ज़ाम्स को एनलिस्ट करा हुआ है, जैसे कि वेस्ट बंगाल में E W E T S exam होती है। और ऐसे ही अगर आपको बता दूं कि तमिलनाडु जो है, तमिलनाडु में जो एडमिशन होते हैं, Tamil Nadu you can get admission in veterinary without any entrance exam. तो तमिलनाडु में आपको कोई भी एंट्रेंस एग्जाम नहीं लगती है। बट अगर आपको जानना है थोड़ा आंध्र प्रदेश के बारे में और तेलंगाना के बारे में, तो वहाँ पर E A M C T की जो एग्ज़ाम होती है उसके थ्रू आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। तो ये जो है आंध्र प्रदेश और तेलंगाना की एंट्रेंस एग्ज़ाम है। इसके अलावा आपको बता दूं कि गडवासू सी ई टी जो एग्ज़ाम होती है, GADVASU C E T for Punjab candidates, तो जितने भी पंजाब के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए गडवासू सी ई टी एग्ज़ाम होती है। तो आप इसके बारे में पता कर सकते हैं, गडवासू सी ई टी एग्ज़ाम होती है पंजाब के कैंडिडेट्स के लिए। मध्य प्रदेश के कैंडिडेट्स के लिए स्पेसिफिकली जो एग्ज़ाम होती है उसको बोलते हैं M P P V N F T, M P P V F T, ये जो एग्ज़ाम होती है ये मध्य प्रदेश के कैंडिडेट्स के लिए होती है। और अगर हम बात करें नॉर्थ ईस्ट में, तो north east most probably under Assam agriculture university and सो यहाँ पर जो पेमेंट सीट के थ्रू यहाँ पर एडमिशन होता है, नॉर्थ ईस्ट में जो बेसिकली जो जितने भी कॉलेजेस हैं वहाँ पर बहुत सारे कॉलेजेस में पेमेंट के पेमेंट सीट के थ्रू एडमिशन होता है based on twelfth marks. So इस तरीके से आपका अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम्स होती है। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको यूएस या U, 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 USA या फिर यूके जाना है तो आपको एक तरीके से you have to take S A T, ये जो टेस्ट होता है एस ए टी टेस्ट आपको देना पड़ेगा, और आप I L T S test भी दे सकते हैं। इसके थ्रू आपको आप यूएस में या फिर यूके में जा कर के भी आप BVSc की एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो ये जो मैंने आपको कुछ एंट्रेंस एग्जाम्स के बारे में बताया, इसके अलावा आपको बता दूँ many university also conduct its own entrance test. आपकी जो यूनिवर्सिटी है जैसे कि दुवासु, दुवासु मथुरा जो है इसका अलग से एंट्रेंस टेस्ट होता है, ठीक है। तो आपको ये भी नोट करके रखना है कि दुवासु मथुरा जो है इसका अलग से एंट्रेंस टेस्ट होता है। इसी तरीके से के ई कर्नाटका, के ई कर्नाटका भी अपना एंट्रेंस टेस्ट होता है। यूपी सी एट ये अलग से एंट्रेंस टेस्ट होता है, और जी बी पंत यूनिवर्सिटी। तो आपको बता दूं कि ये सारे जितने भी टेस्ट है ये यूनिवर्सिटी लेवल टेस्ट हैं। तो मैंने आपको तीन तरीके बता दिए। एक मैंने आपको बताया कि ऑल इंडिया कोटा पहला, दूसरा मैंने आपको जो तरीका बताया that is state entrance exams, और तीसरा जो मैंने आपको तरीका बताया that is through university entrance exams. इसके अलावा जो चौथा तरीका है वो है पेमेंट सीट्स के थ्रू। पेमेंट सीट्स के थ्रू भी यहाँ पर एडमिशन होता है, ठीक है। यहाँ पर मैंने कुछ आपको एग्ज़ाम्स को एनलिस्ट करा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। बिल्कुल ये बहुत ही आपके लिए हेल्पफुल है। एक बार मैं आपको रीड आउट भी कर देता हूँ कि क्या-क्या एंट्रेंस एग्जाम है और उसमें कैसे एडमिशन होता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये जो गोविंद बल्लभ पंत यूनिवर्सिटी है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि एडमिशन प्रोसेस क्या है, यूनिवर्सिटी लेवल एंट्रेंस एग्जाम। मैंने आपको बताया था जो जीबी पंत यूनिवर्सिटी है बेसिकली वही है, पंजाब में जो बच्चे रहते हैं उनके लिए। इसके अलावा तमिलनाडु में मैंने आपको बताया कि ट्वेल्थ के बेसिस पर एडमिशन होता है। बी एच यू की अलग से एग्ज़ाम होती है, भारत हिंदी यूनिवर्सिटी जो है उसकी अलग से एग्ज़ाम होती है, B H U U E T. तो आप ये एंट्रेंस एग्ज़ाम दे सकते हैं। इसके अलावा केरला में जो एडमिशन होता है वो NEET के थ्रू होते हैं। आई वी आर आई जो आपका कॉलेज है बरेली में, उसमें भी NEET के थ्रू आपका जो एडमिशन होता है। और बाकी के कॉलेजेस, ज़्यादातर कॉलेजेस में अभी NEET के थ्रू एडमिशन हो रहा है, बट कुछ कॉलेजेस जैसे मैंने आपको बताया गडवासू में सी ई टी, जो गडवासू जो पंजाब का कॉलेज है वहाँ पर बेसिकली ये गडवासू का अलग से एंट्रेंस टेस्ट होता है। मध्य प्रदेश में M P P V F T होता है। और इसके अलावा मैंने आपको बताया तेलंगाना में मेरिट के बेसिस पर एडमिशन होता है। वेस्ट बंगाल का मैंने आपको बता ही दिया कि वेस्ट बंगाल में E V E T S नाम से एंट्रेंस टेस्ट होता है, तो उसको भी आपको नोट करके रखना है अगर आप वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं तो।
और इसके अलावा मैंने आपको बताया कि जो फिशरीज़ है उसका भी, फिशरी जो है वो एक तरीके से वेटनरी के साथ ही मिला हुआ सब्जेक्ट है, तो इन इसका भी जो फिशरी का जो एडमिशन होता है वो भी वेटनरी के साथ ही होता है और उसका भी यही एंट्रेंस एग्ज़ाम्स के थ्रू एडमिशन होता है। तो इस तरीके से मैंने आपको काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर एक लिस्ट देने की कोशिश करी है। आई होप सो कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, बट अगर कोई डाउट आपका बचा है तो बिल्कुल आप लोग कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी टोटल यहाँ पर हेल्प करने की कोशिश करूँगा। Thank you so much for watching the video. Bye bye.